Please stand.
Hello friends, मैं शशांक स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल we study पे। चैप्टर हमारा चल रहा है ऑसिलेटर्स एंड Multivibrator और आज इसका आखिरी लेक्चर है। तो साइनोसॉइडल ऑसिलेटर्स हम पढ़ चुके हैं, आज हमारा टॉपिक शुरू होगा Non-Sinusoidal Oscillators और उसके टाइप्स। तो शुरू करें उससे पहले वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए, तो क्या होता है Non-Sinusoidal Oscillators जानते हैं। ये जो आपका Non-Sinusoidal Oscillators होता है ये square wave, triangular wave, trigger या सॉ टूथ वेव उत्पन्न करता है, ठीक है। और इस ऑसिलेशन, इस Oscillator में एक खासियत क्या होती है कि ये ऑसिलेशन के समय, मतलब अपने ऑसिलेशन के साइकिल के समय कई बार, एक से अधिक बार वोल्टेज या विद्युत धारा में अचानक परिवर्तन कर देता है, अचानक परिवर्तन कर देता है, याद रखिएगा। अब कोई चीज़ अचानक हो रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे? ट्रिगर, अर्थात Non-Sinusoidal Oscillator ट्रिगर भी परफॉर्म करता है। ओके, तो हमारा जो मेन तीन साइकिल के बारे में हम पढ़ेंगे Non-Sinusoidal Oscillator में, वो कौन-कौन है? स्क्वायर वेव, ट्रायंगुलर वेव और सॉटूथ वेव। चलिए, तो हम तो इसमें हमें याद ये रखना है कि हमारा जो Non-Sinusoidal वोल्टेज तथा धारा का निर्माण जो होता है वो रिलैक्सेशन सर्किट के द्वारा होता है, रिलैक्सेशन सर्किट के द्वारा होता है। इसीलिए इस Oscillator को, किसे, Non-Sinusoidal Oscillator को रिलैक्सेशन Oscillator या विश्रांति दोलित्र भी कहते हैं। ओके, अब इसका तीन टाइप हम लोगों ने पढ़ा था। जैसे हमने साइनोसॉइडल Oscillator में टाइप्स पढ़े थे, तो Non-Sinusoidal में भी तीन टाइप हम लोगों ने पढ़ा था। उसमें पहला क्या था? Multivibrator. तो Multivibrator क्या होता है? यह एक विशेष प्रकार का Oscillator सर्किट होता है जो रूट फ्रीक्वेंसी, रूट फ्रीक्वेंसी मतलब जैसा फ्रीक्वेंसी ये उत्पन्न कर सकता है, जो इसका बिहेव है, जिस फ्रीक्वेंसी को पैदा करने के लिए Multivibrator बना है, उसे कहते हैं रूट फ्रीक्वेंसी। तो ये अपने रूट फ्रीक्वेंसी के साथ-साथ अलग प्रकार के हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी भी उत्पन्न करता है, इसीलिए इसे Multivibrator या मल्टी फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूसर सर्किट भी कहते हैं। ओके, चलिए अब देखिए यहाँ मैंने Multivibrator का ब्लॉक डायग्राम बनाया है, ये एग्जाम में पूछता है कभी-कभी, ठीक है, तो इसे याद रखना है। ये दो स्टेज का होता है, देख लीजिए, ये इसका फर्स्ट स्टेज है, ये सेकंड स्टेज है। बेसिकली हम कह सकते हैं कि ये दो ट्रांजिस्टर्स हैं। ओके, चलिए, तो Multivibrator एक ऐसा double stage resistor coupled amplifier है जिसमें एक एम्पलीफायर के आउटपुट को पॉजिटिव फीडबैक के साथ दूसरे एम्पलीफायर के इनपुट में दिया जाता है। देखिए, एक एम्पलीफायर के पॉजिटिव फीडबैक के साथ, मतलब जो उसका आउटपुट निकल रहा है उसे क्या कहते हैं, दूसरे एम्पलीफायर में हम देते हैं। ये कि ये जो फीडबैक जा रहा है ये पॉजिटिव फीडबैक है। ओके, और फीडबैक किसे कहते हैं, आउटपुट से निकली हुई कुल धारा के कुछ अंश को जब पुनः हम इनपुट के रूप में प्रयोग करते हैं तो उस करंट को फीडबैक करंट कहते हैं। ओके, चलिए अब इस प्रक्रिया से एक ट्रांजिस्टर कट ऑफ हो जाता है और दूसरा ट्रांजिस्टर सैचुरेटेड सिचुएशन में चला जाता है। देखिए जब फीडबैक सिचुएशन चालू होता है तो इससे क्या होता है, हमारा जो एक ट्रांजिस्टर है वो कट ऑफ सिचुएशन में रहेगा और दूसरा सैचुरेट रहेगा, उसे फिर से पुनः सप्लाई मिल रही तो वो सैचुरेट सिचुएशन में चला जाता है। तो इस अवस्था के, यही अवस्था आपकी बार बार जब दोहराई जाती है तो आउटपुट पर हमें क्या मिलता है, आउटपुट पर हमें ट्रायंगुलर या साउथुथ या फिर स्क्वायर वेव पल्स मिलने लगता है। ओके, यही पल्स जो बार बार उत्पन्न होता है तो इससे ये क्या करता है, एक Oscillator की तरह बिहेव करता है। देखिए मेनली हमें याद रखना है कि इससे मुख्यतः स्क्वायर वेव निकलता है, सॉटूथ और ट्रायंगुलर भी निकलते हैं लेकिन मेनली स्क्वायर वेव निकलता है। अगर ऑब्जेक्टिव में पूछा जाए कि नॉन साइनोसॉइडल के किस Oscillator से मेनली स्क्वायर वेव प्रोड्यूस किया जाता है तो हमें मारना है Multivibrator. ओके, चलिए अब टाइप्स ऑफ Multivibrator है, तो Multivibrator कितने प्रकार के होते हैं। पहला होता है एस्टेबल और फ्री रनिंग Multivibrator, दूसरा होता है मोनोस्टेबल Multivibrator और तीसरा होता है बाइस्टेबल Multivibrator. चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Blocking Oscillator. ये Non-Sinusoidal ऑसिलेटर्स का दूसरा ब्रांच है या दूसरा टाइप है, उसके वर्गीकरण का ये दूसरा है। इसे क्या कहते हैं, Blocking Oscillator. ये क्या होता है, यह Oscillator रिलैक्सेशन Oscillator होता है, मतलब विश्रांति डोलित्र। ओके, रिलैक्सेशन Oscillator होता है। यह आसानी से कट ऑफ मोड में चला जाता है और कट ऑफ मोड को ही कहते हैं हम blocking mode. Okay, cut off mode का ही नाम होता है ब्लॉकिंग। किसी चीज़ को कट ऑफ कर देना मतलब ब्लॉक कर देना। ओके, इसीलिए इसे कट ऑफ मोड या Oscillator या फिर ब्लॉकिंग मोड Oscillator भी कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे इसका एक डायग्राम बना हुआ है। अब इसकी कार्यविधि को समझते हैं कि जब ट्रांजिस्टर टी प्रतिरोध आर वन द्वारा फॉरवर्ड बायस होता है तो ट्रांजिस्टर के वर्किंग सिचुएशन में होने के कारण कैपेसिटर सी जो है हमारा ये, ये चार्ज हो जाता है। ओके, और अब जैसे ही ट्रांजिस्टर कट ऑफ मोड से में चला जाता है, कट ऑफ मोड में चला जाता है, तो ट्रांजि फिर जो आपका ये कैपेसिटर सी है ये क्या होता है, डिस्चार्ज हो जाता है। तो बार बार ये चार्ज होता है और डिस्चार्ज होता है, तो इससे क्या होता है, फिर एक वेव उत्पन्न होता है जो किस तरह का होता है, जो सौ टूथ के तरह होता है, आड़ी के दांत की तरह। हम देखिए सौ टूथ, सौ का मतलब आड़ी होता है, ये जो वेव उत्पन्न हो रहा है ये आड़ी के दांत की तरह है, ठीक है, इसीलिए इसे सौ वेव कहते हैं, सौ टूथ वेव। और हमें नोट यह याद रखना है कि रेसिस्टेंस R2 की मदद से फ्रीक्वेंसी को चेंज किया जा सकता है। ये देखिए ये जो हमारा R2 है इसका कार्य यह है कि हम फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं ये एरो बताता है कि ये चेंजेबल रेसिस्टेंस है। ओके, चलिए थर्ड है हमारा Sweep और Neon lamp saw-tooth oscillator. ये तीसरा वर्गीकृत Non-Sinusoidal Oscillator का है, तीसरा वर्गीकरण। तो इसमें क्या होता है, देखिए इस परिपथ में क्या होता है, एक नियॉन लैंप लगी होती है। अब नियॉन लैंप लगी हुई तो इसे सप्लाई भी चाहिए जलने के लिए, तो जाहिर बात है ये कैपेसिटर को डिस्चार्ज करेगा, तो इसका मतलब कैपेसिटर कहीं से तो चार्ज हो रहा है। तो कैपेसिटर आपका यहाँ से चार्ज हुआ, इस चार्ज कैपेसिटर को नियॉन लैंप ने डिस्चार्ज किया और चार्जिंग डिस्चार्जिंग की बार बार जो प्रक्रिया हो रही है तो एक सॉटूथ वेव बन गया। मैंने शॉर्ट में फिगर से आपको समझा दिया। चलिए फिर से इसे पढ़ते हैं। इस Oscillator के द्वारा सॉटूथ अथवा ट्रायंगुलर शेप का वेव उत्पन्न किया जाता है। इस Oscillator सर्किट में एक नियॉन बल्ब प्रयुक्त होता है, जिस कारण से इसे Neon lamp saw-tooth oscillator भी कहते हैं। अब देखिए प्रतिरोध आर के द्वारा सी को चार्ज होता है। प्रतिरोध आर जो है हमारा ये इसे सप्लाई करके सी को क्या करता है, चार्ज करता है। और सर्किट में जुड़ा जो हमारा नियॉन लैंप होता है ये क्या करता है, इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर देता है। ओके, इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर देता है। चार्जिंग तथा डिस्चार्जिंग के इस निरंतर प्रक्रिया के कारण आउटपुट पर सॉटूथ वेव उत्पन्न हो जाता है। ओके, और सॉटूथ वेव बार बार मतलब कट ऑफ मोड और सैचुरेटेड मोड में जा रहा है तो बार बार ऑन ऑफ कैपेसिटर चार्ज हो रहा है, डिस्चार्ज हो रहा है, तो आउटपुट पर एक वेव जनरेट होती है जिसका शेप सॉटूथ होता है। ओके, तो इसलिए इसे हम Sweep और नियॉन सॉटूथ लैंप Oscillator भी कहते हैं। ओके, चलिए ये चैप्टर सी आर ओ या Oscillator और एंड Multivibrator ये चैप्टर हमारा आज यहाँ खत्म हुआ। तो कल फिर शुरू करेंगे एक नए चैप्टर के साथ। और फिर से एक बार कहूँगा कि नोट्स बिल्कुल बनाते रहिए, क्योंकि फिर लॉकडाउन में काफ़ी समय निकल रहा है, लॉकडाउन भी बढ़ गया है, आप भी सब सभी जान रहे हैं। तो उसके बाद शायद उतना समय नहीं मिल पाए क्लास में कि हम नोट्स को पूरा कर सकें। तो अभी समय है तो नोट नोट्स को अपने आप रेगुलर एकदम पूरा करते रहिए। ओके, चलिए सब घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you.